आप आईएएस के दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं चार आर्टिकल। उन चार आर्टिकल में से जो टॉपिक होंगे तो एक अपना है एजुकेशन में कुछ थोड़ा सा रिफॉर्म से रिलेटेड होगा, जो कि भरत झुनझुनवाला जी का आर्टिकल है। बहुत ही अच्छा, इनके काफ़ी जो इनके सजेशन होते हैं काफ़ी इनोवेटिव होते हैं और ये भी इकोनॉमिस्ट भी बहुत मतलब कि मतलब कि फेमस इकोनॉमिक्स भी रहे हैं, इकोनॉमिस्ट भी रहे हैं, तो इनके काफ़ी इनोवेटिव आइडियाज़ होते हैं। तो हम रेफरेंस के तौर पे इसका अपने मेंस आंसर राइटिंग में भी यूज कर सकते हैं। और दूसरा आर्टिकल हमारा है ये जो ओडीएफ से रिलेटेड जो गवर्नमेंट की जो भी इम्प्रूवमेंट हुए हैं और उसमें से जो भी मतलब कि कुछ चीज़ें जहाँ कमियाँ हैं तो उससे संबंधित ये ये एक आर्टिकल है। और जो तीसरा आर्टिकल अपना है तो अस्पृश्यता से रिलेटेड आर्टिकल है, जिसमें से कुछ जैसे कि हम कितने समय से ये चीज़ें आज मतलब कि हमारे इतने कानून और मतलब कि संविधान में इन चीज़ों का उल्लेख हुआ, लेकिन फिर भी उन चीज़ों को पूरी तरह से मतलब कि नियंत्रण नहीं किया जा सका है, तो उससे संबंधित भी आर्टिकल है, काफ़ी अच्छा आर्टिकल है। और एक आर्टिकल अपना है डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड आर्टिकल है, जो कि मतलब कि काफ़ी मतलब यूज़फुल हो सकता है। उसमें काफ़ी चीज़ें ठीक ठाक डाटा भी दिए हुए हैं और काफ़ी उसमें सजेशन भी अच्छे दिए हुए हैं। तो हम चलते हैं आर्टिकल की तरफ। ये पहला आर्टिकल है अपनी जो है तो पहली प्राथमिकता बने शिक्षा में सुधारी, डॉक्टर भरत झुनझुनवाला जी का आर्टिकल है। तो उन्होंने कुछ एक इनोवेटिव आइडिया के तौर पे दिया कि कैसे हम जो प्राइवेट स्कूल हैं और जो अपने गवर्नमेंट स्कूल हैं, तो यानी कि सरकारी स्कूल पे जिस तरह से खर्च तो सरकार मतलब कि बहुत ज़्यादा मतलब कर रही है, लेकिन उस तरह से उसका आउटकम नहीं मिल रहा है सही तरीके से। तो उसमें कुछ कैसे कुछ में मतलब उसमें सुधारात्मक कदम कैसे उठाए जा सकते हैं, उससे संबंधित ये आर्टिकल है। तो इसने इसमें मतलब कि वो उन्होंने एक मतलब डिफरेंस स्टार्टिंग अपनी यहाँ की है कि जैसे कि अभी हाल ही में जो चीन के सबसे मतलब कोई टॉप रिचेस्ट व्यक्ति जो जैक मा है, तो उनके समय मतलब कि उन्होंने जैसे विश्व आर्थिक मंच पर कहा भी है कि जो आर्थिक तरक्की जारी रखने के लिए हमें अपने बच्चों को ऐसी शिक्षा देनी होगी कि वे मशीनों से मुकाबला कर सके। यानी कि यदि हमें वर्तमान समय के साथ चलना है तो मतलब हमें जो कि पूरी तरह से तकनीक से लैस होना चाहिए और वर्तमान से हम कदम ताल तभी मिला सकते हैं जब पूरी तरीके से हर चीज़ों से मतलब कि जो वर्तमान टूल्स है, एआई वगैरह है, मशीन मशीन है, तो उनसे हमारा मतलब कि बेहतर तरीके से सामंजस्य इनमें पर्याप्त लोगों की समझ हो। तो इसी आर्टिकल से इसमें शुरुआत वो करते हैं। तो इससे मतलब कि इसका तात्पर्य ये है कि ये यहाँ पास राइटर जो है तो यहाँ पर इंडिकेट इस उसके ज़रिए एजुकेशन में इम्प्रूवमेंट के लिए बात कर रहे हैं। तो उसी पे वो कहते हैं कि जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह, तो इसमें कैसे इसका प्रयोग करके इसको बहुत बेहतर बनाया जा सकता है।
तो शिक्षा में सुधार संबंधित इन्होंने मतलब कि काफ़ी, यदि हमारी एजुकेशन पॉलिसी जो मतलब शिक्षा होती है तो शिक्षा तो एक प्रकार से कह सकते हैं कि नींव ही होती है किसी भी स्टार्टिंग, मतलब कि जैसे प्राथमिक शिक्षा हो गई, उसके बाद फिर आगे अपर लेवल पे, उसके लेवल वही व्यक्ति जाकर के पूरे मतलब कि एक देश को चलाने में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो उसके लिए शिक्षा जो है तो एक बेसिक मतलब मूलभूत ज़रूरत है, और यदि उसी वही अच्छे तरीके से गुणवत्तापूर्ण नहीं होगी तो, तो फिर मतलब कि बेहतर तरीके से हम देश को मतलब कि नहीं चला पाएंगे और गुणात्मक सुधार नहीं ला पाएंगे। तो उसी से संबंधित है कि यहाँ पर जैसे कि ये ये जो उन्होंने कंपैरिजन किया है कि जैसे यहाँ पास सरकारी और निजी स्कूल हैं तो उनके शिक्षकों के वेतन में तो बहुत ज़्यादा फ़र्क है, लेकिन फिर भी जो प्राइवेट स्कूल हैं उनके परिणाम सरकारी स्कूलों की अपेक्षा बहुत ही ज़्यादा ठीक ठाक हैं, गुणात्मक भी इम्प्रूवमेंट उनमें देखा गया है। जबकि सरकारी स्कूलों में सरकार इतना ज़्यादा खर्च कर रही है, फिर भी उनमें इतना ज़्यादा उनके जो परिणाम हैं तो उनमें निश्चित तौर पे मतलब कि प्राइवेटों की अपेक्षा वो प्रतिस्पर्धा में कहीं पीछे छूट जाते हैं। तो ये इस तरह की जब कमियाँ यहाँ पास देखने को मिलती हैं, जबकि जो प्राइवेट स्कूल हैं तो उनके जो टीचर वगैरह होते हैं उनकी पेमेंट भी अपेक्षा के सरकारी स्कूलों के कम होती है। तो ये जो जो डिफरेंट दोनों के बीच में है कि वहाँ पर से मतलब कि उनकी पेमेंट कम है, फिर भी उसमें मतलब गुणात्मक सुधार वहाँ पर लड़कों में देखा जाता है, छात्रों में, जबकि सरकारी स्कूल में उस तरह नहीं देखा जाता है। जैसे कि यहाँ पास उन्होंने कुछ यहाँ पास डाटा भी दिए हैं कि जैसे उदाहरण के तौर पे उत्तर प्रदेश बोर्ड का जो हाई स्कूल है, हाई स्कूल के रिजल्ट आए थे तो उसमें से 21 छात्रों की जो मेरिट लिस्ट है उसमें से 21 छात्रों की मेरिट लिस्ट में और 12वीं की जो है तो 14 छात्रों की मेरिट लिस्ट में से एक भी छात्र सरकारी स्कूल से नहीं था। ये इनके मतलब कि उन्होंने एक बहुत ही मतलब अपनी बात को बेहतर तरीके से तार्किक ढंग से रखा है यहाँ पास। तो वही बताया कि यहाँ पास जब ये, ये लड़कों का अच्छे परफॉर्मेंस नहीं मिल रहे हैं सरकारी स्कूलों के, तो और वहीं एक उदाहरण इन्होंने ये दिल्ली में भी जो रिजल्ट घोषित किए गए थे 10वीं के, तो उसमें भी इन्होंने बताया कि जो है तो दिल्ली सरकारी विद्यालयों में जो है तो 72% जो छात्र हैं वो ही पास हुए, जबकि निजी विद्यालय जो प्राइवेट स्कूल हैं तो उनका जो पास का रेशियो था वो 93% था। यानी कितना ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिल रहा है। तो ये आखिर वेरिएशन क्यों, सर, जो सरकार है तो इन्वेस्टमेंट तो उतने ही बेहतर तरीके से बहुत ज़्यादा ही बल्कि कर रही है, लेकिन उसकी आउटकम इतने सकारात्मक क्यों नहीं मिल रहे हैं और क्यों सरकारी स्कूल प्राइवेट स्कूलों की अपेक्षा पीछे छूट जा रहे हैं। तो उसी से संबंधित जैसे कि ये 2016-17 के आंकड़े हैं तो उसमें उत्तर सरकार, उत्तर प्रदेश जो सरकार है तो उसमें जो प्राइमरी और सेकेंडरी शिक्षा है उस पर जो सरकार का जो खर्च है तो लगभग पच्चीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार रुपये प्रति छात्र खर्च किया जा रहा है। ये एक आंकड़ा है, मतलब कि यूपी गवर्नमेंट अपने प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूलों की जो शिक्षा है उस पर हर व्यक्ति हर मतलब कि हर छात्र के लिए लगभग पच्चीस हज़ार रुपये खर्च कर रही है, जो कि उन्नीस बीस उन्नीस बीस में लगभग मान लो कि थर्टी थाउजेंड रुपीज़ होगा। क्योंकि हर छात्र के पीछे सरकार जो है तो तीस हज़ार रुपये खर्च कर रही है सरकारी स्कूलों में। लेकिन एक रिपोर्ट के अनुसार यदि यही बात की जाए तो जो बिहार है तो बिहार के नौ ज़िलों में लगभग 4.3 लाख और झारखंड में 7.6 लाख जो है तो फर्जी एडमिशन भी सरकारी विद्यालयों में पाए गए। यानी कि इस तरह से सरकारी स्कूल में इतना ज़्यादा संसाधन तो बहुत ज़्यादा पर्याप्त मात्रा में दे रही है सरकार, खर्च भी बहुत ज़्यादा हो रहा है ना, लेकिन उसके हिसाब से जो है तो उसके परिणाम नहीं देखने को मिलते हैं। और यहाँ पास एक प्रकार से कह सकते हैं कि यहाँ पास जो है तो लाभ लेने के चक्कर में ये जो 4.3 लाख और 7.6 लाख झारखंड में जो फर्जी एडमिशन पाए गए, तो ये सरकारी स्कूलों में जो दी जा दी जा रही सुविधाएँ हैं तो इसके गलत तरीके से उसका फ़ायदा लेने के लिए ही ये फर्जी एडमिशन हुए थे। तो जैसे कि मध्याह्न भोजन वगैरह है तो उनसे क्या होता है कि उससे थोड़ा कुछ ज़्यादा फंड इंक्रीज़ हो जाता है, ज़्यादा डाटा दिखाएंगे तो, और वो ज़्यादा पैसा ले सकते हैं सरकारी स्कूलों में, क्योंकि अब सरकार तो वहाँ पर जा नहीं रही कि पूरे डाटा को अच्छे तरीके से वो करे, एनालाइज करे, उसके बाद फिर लोगों को इशू हो, तो इस तरह तो होता नहीं है। तो इस प्रकार से यहाँ पास से भ्रष्टाचार इस लेवल पे व्याप्त है। तो इनमें जैसे है तो सरकार यहाँ पास ही इनका राइटर का ये जैसे उन्होंने बताया कि जो प्रति सरकारी जो खर्च है तो लगभग चालीस हज़ार रुपये पड़ सकता है। इन्होंने एक मतलब कि बताया है कि जैसे इस तरह की जो सुविधाएं हैं तो जो फर्जी छात्रों की हटा दिया जाए, ये जो इनके मतलब फर्जी छात्रों का एडमिशन हो तो उसको हटाने के बाद ये देखा जाए जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड अप्रॉक्स तीस हज़ार माना गया था, तो यदि इसको भी काट दिया लगभग चालीस हज़ार रुपये सरकार खर्च कर रही है सरकारी स्कूलों में छात्रों के प्रति छात्रों के लिए। तो यदि और यहीं पास नेशनल सैंपल सर्वे का यदि उस पर देखा जाए 2014 के आंकड़ों में देखा जाए तो लगभग चौंसठ प्रतिशत जो हैं तो छात्र सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे हैं, सिक्सटी फोर परसेंट छात्र सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे हैं ना। और आज लगभग अप्रॉक्स मान लो कि यदि घट कर उनके आंकड़े यदि होंगे तो लगभग पचपन परसेंट के आसपास सरकारी स्कूल में लड़के पढ़ रहे हैं। यदि इन सभी को भी शामिल कर लिया जाए तो लगभग हो जाएंगे ये जो इनमें यदि डिस्ट्रीब्यूशन सरकार के पैसा का देखा जाए तो लगभग बाईस हज़ार प्रति छात्र पड़ जाएगा ना। चाहे वो अब यहाँ पास है कि यदि प्रति छात्र ये प्राइवेट और सरकारी दोनों को यदि भी मिला दिया जाए तो भी ये लगभग बाईस हज़ार रुपये प्रति छात्र पड़ रहा है ना दोनों पे। तो इसमें से यदि इनका एक प्रकार से ये, ये मतलब कि अपना वो रख रहे हैं कि व्यू रख रहे हैं कि जैसे यदि इसमें से भी यदि आधी रकम लगभग ग्यारह हज़ार रुपये प्रतिवर्ष लगभग सभी छात्रों को अलग अलग इंडिविजुअल यूनिवर्सल वाउचर के तरीके से दे दिया जाए, वाउचर दे दिया जाए, हर छात्र को ग्यारह रुपये ग्यारह हज़ार रुपये का वाउचर दे दिया जाए, है ना, एजुकेशन के लिए। यदि ऐसा कर दिया जाए, इनिशिएटिव ले लिया जाए, तो हर छात्र को लगभग लगभग एक हज़ार रुपये हर मंथ मंथ के हिसाब से आएगा डिस्ट्रीब्यूशन में। और जो है तो जो सरकारी शिक्षा तंत्र है उसमें लगभग लगभग नब्बे परसेंट खर्च तो जो है तो शिक्षकों के पीछे किया जाता है। तो यदि यही वाउचर का यूटिलाइजेशन छात्र क्या कर सकते हैं, ये छात्रों को इंडिविजुअल जब मिल जाएगा तो इसका वो अपने हिसाब से स्वतंत्र है कि कहीं भी एडमिशन ले सकते हैं अपने अच्छे स्कूल में, है ना, क्योंकि वो फीस एफर्ट करने के लेवल में आ जाएंगे ना, उसको यदि एक प्रकार से ये वाउचर दे दिया जाएगा तो।
तो अब इसमें क्या हो सकता है कि इससे जो है तो एजुकेशन में कुछ गुणात्मक सुधार देखे जा सकते हैं, हो सकता है ना। नेशनल सैंपल सर्वे तो उसके द्वारा एक सर्वेक्षण भी किया गया तो उसमें पाया गया कि 2014 में जो है तो प्राइवेट स्कूल की जो औसत फीस लगभग फोर सेवनटीन रुपीज़ थी। तो यदि वर्तमान में यदि अप्रॉक्स होगी तो लगभग एक हज़ार रुपये प्रतिमाह भी यदि होगी तो भी जो वाउचर का सिस्टम है तो ये जो है तो क्या करेगा कि प्रतिस्पर्धा का माहौल क्रिएट कर देगा। प्रतिस्पर्धा का माहौल, जैसे प्राइवेट स्कूल हो गए और सरकारी स्कूल, तो इस वाउचर लेने की जो होड़ में मतलब कि प्राइवेट स्कूल वाले और अच्छी गुणात्मक शिक्षा देने की कोशिश करेंगे तो इसी वाउचर को कलेक्ट करने के चक्कर में सरकारी स्कूल वाले भी वो भी ज़्यादा गुणात्मक शिक्षा देंगे, देने की कोशिश करेंगे। तो इस तरह से एक प्रकार से कह सकते हैं कि एजुकेश एजुकेशन में एक प्रतिस्पर्धा का माहौल क्रिएट हो जाएगा। यदि प्रतिस्पर्धा का माहौल हो जाता है तो निश्चित तौर पर उसमें गुणात्मक सुधार देखने को मिलता है और इससे जो है तो शिक्षा में काफ़ी गुणात्मक सुधार देखने को मिल सकते हैं, जो कि एक प्रकार से हमारी जो शिक्षा में बहुत ही बेहतरीन सुधार इसमें इस इस शिक्षा के सुधार में बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव ये हो सकता है। और इससे क्या होगा कि ये इसके जो है तो जैसे प्राइवेट स्कूल वगैरह हैं तो उनको इस फीस भी पर्याप्त मात्रा में अच्छी फीस भी मिल जाएगी इसी उस पर, और सरकारी स्कूल में प्रतिस्पर्धा भी इसी जरिए उत्पन्न हो जाएगी। तो ये इस प्रकार से इसके अच्छे परिणाम देखने को मिल सकते हैं, यानी कि दोनों में एक साथ इम्प्रूवमेंट हो जाएगा। वहीं कुछ इस चीज़ का जो सरकार या जो यहाँ पास राइटर बता रहे हैं कि इस तरह की इनिशिएटिव लेना चाहिए, इसी तरह की इनिशिएटिव जो है तो अमेरिका के National Bureau of Economics Research में भी कुछ किए गए, तो वहाँ पास कुछ सकारात्मक परिणाम देखने को मिले। वहाँ पास ये देखा गया कि जो अध्ययन में जो वाउचर से जो लगी प्रतिस्पर्धा थी तो उसके कारण जो सरकारी स्कूल थे ना तो उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट देखने को मिला। और जैसे कि कोलंबिया में ये पाया गया कि जो जिन छात्रों ने जो है तो वाउचर के ज़रिए प्राइवेट स्कूलों में मतलब कि एडमिशन ले लिया था तो उनका भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिले ना। तो ये जो और अमेरिका के अतिरिक्त यहाँ पास न्यूजीलैंड में भी इसी तरह की जो वाउचर व्यवस्था लागू थी तो वहाँ पास ये भी देखा गया कि जो सरकारी विद्यालय थे उसमें काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखने को मिला। और वहीं वर्तमान में इसमें जो है तो इसी तरह के इनिशिएटिव अपने आंध्र प्रदेश में भी ये वाउचर सिस्टम जो है तो थोड़ा सा प्रयोग के तौर पे लागू किया गया था। तो वहाँ भी कुछ इसके मतलब सकारात्मक परिणाम भी देखने को मिले कि जैसे कि वाउचर के जरिए जो शिक्षा प्राप्त करने में जो छात्र थे तो वाउचर के जरिए शिक्षा जो प्राप्त कर रहे हैं तो ऐसे छात्र जो हैं तो वो उनका जो अंग्रेजी और गणित था उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिला, रिजल्ट उसमें ठीक ठाक था उनका। और वही दिल्ली में भी आंकड़े इसी तरह के काफ़ी थे, तो वहाँ पर थोड़ा सा इंग्लिश में इम्प्रूवमेंट ठीक ठाक था, जबकि मैथ और हिंदी में कुछ ज़्यादा मतलब कम सही था। तो इसी तरह से जो है तो ये प्रकार से जो वाउचर का सिस्टम है तो ये काफ़ी गुणात्मक सुधार शिक्षा में ला सकता है।
और वहीं जैसे कि यहाँ पर जो इसके कुछ निगेटिव परिणाम भी यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि जैसे वाउचर व्यवस्था का कुछ नुकसान कैसे देखे गए हैं। जैसे यहाँ पास कह सकते हैं कि शिक्षा को लेकर इसमें असमानता का थोड़ा सा माहौल क्रिएट हो सकता है, इनइक्वलिटी जैसी सिस्टम किस तरह से हो सकती है। जैसे कि इसके आउटकम ये देखने को मिले कि स्वीडन, न्यूजीलैंड, बेल्जियम और अमेरिका जैसे देशों में ये पाया गया कि जो वाउचर व्यवस्था थी तो वाउचर सिस्टम से क्या होगा, जो समझा समाज के जो कमज़ोर वर्ग थे, है ना, तो वो क्या हुआ कि वो तो पीछे रह गए, लेकिन जो कुछ थोड़ा संपन्न वर्ग थे तो वाउचर को भी इंक्लूड किए और अपना अतिरिक्त एफर्ट लगा दिया और काफ़ी अच्छे विद्यालय में एडमिशन ले लिया, जिससे कि उनमें थोड़ा और ज़्यादा उनका डेवलप हो गया। लेकिन हमारे देश में थोड़ा सा इस यहाँ के कंपेयर में थोड़ा सा डिफरेंट है। कैसे? यहाँ पर राइटर के कहते हैं कि यहाँ पर थोड़ा सा कुछ परिस्थितियों में मौलिक अंतर है। जैसे वहाँ जो है तो हर छात्र जो है तो उसके क्षेत्र के उसी क्षेत्र के सरकारी विद्यालयों में पढ़ते हैं, ठीक है। जो जहाँ पास अभी उदाहरण दिए गए हैं कि स्वीडन, न्यूजीलैंड, बेल्जियम, तो वहाँ के जो छात्र होते हैं तो उनको अपने क्षेत्र के सरकारी विद्यालयों में ही पढ़ना होता था, दाखिला लेना होता था। और जर्नल ऑफ इकोनॉमिक्स लिटरेचर में प्रकाशित भी एक अध्ययन का यहाँ पर हवाला देते हुए ये राइटर यहाँ बता रहे हैं कि जो वाउचर से जो आंध्र प्रदेश के अध्ययन में भी के अनुसार भी यहाँ पास जो है तो वाउचर से जो आंध्र प्रदेश के जो शिक्षा के स्तर है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुआ है। लेकिन जो सामाजिक समानता पर असर नहीं पड़ा है इसका, यानी कि यहाँ पास जो है तो परिस्थितियों में मौलिक अंतर होने की वजह से उस तरह की परिस्थितियाँ यहाँ पास नहीं है, इसलिए यहाँ पास है तो मतलब ये इस तरह की ये नकारात्मक परिणाम इसको नहीं कहा जा सकता है ना, क्योंकि ये परिस्थितियों पर डिपेंड है, वहाँ के कुछ और हैं, यहाँ पे कुछ और हैं। और वहाँ पर से जैसे कि और ये भी बताया गया कि जैसे अपने देश है तो यहाँ पास जो है तो स्पेशली जो है तो कमज़ोर वर्ग के ही छात्र जो है तो सरकारी स्कूलों में एडमिशन लेते हैं स्पेशली, है ना, जबकि जो संपन्न वर्ग होते हैं वो तो ऑलरेडी बड़ी बड़ी मतलब कि अच्छी खासी प्राइवेट स्कूलों में एडमिशन ले लेते हैं। तो इसलिए जो वाउचर का एक सही तरीके से यूटिलाइजेशन एक फोकस तरीके से जो कमज़ोर वर्गों को ही हो पाएगा, क्योंकि स्पेशली तो वही उस पर एडमिशन लेते हैं, तो उन पर इस चीज़ का मतलब कि जो संपन्न है तो वो ऑलरेडी इस टाइप इस साइड तो आते ही नहीं है, तो इनका जो है तो इसे समानता ही स्थापित होगी, क्योंकि उनको वाउचर मिल जाएगा, कमज़ोर वर्ग जो है तो उसको काफ़ी हेल्प भी मिल जाएगी इस तरीके से, और इससे जो है कि काफ़ी मतलब रिजल्ट भी इम्प्रूव हो जाएगा सरकारी स्कूलों का। हाँ, और यहाँ पर जो है तो जैसे कि एक उपाय भी एक समझ जो कमज़ोर वर्ग हैं तो उनके छात्र में जैसे कि एक बात यहाँ पर ये भी सही है कि जो वेरिएशन देखने को मिलता है कि केवल कमज़ोर छात्र जो है तो उसमें इसमें मतलब कि जो रिज़ल्ट है तो तो इम्प्रूव होगा ही, लेकिन जो वाउचर का सिस्टम है तो उसमें समस्या जैसे एक और चीज़ थी कि जो उसका यहाँ पास उन्होंने सजेशन भी राइटर ने दिया है कि जो कमज़ोर छात्र हैं उनको वाउचर दे करके उन्हें अच्छे सरकारी स्कूलों में हम शिफ्ट कर सकते हैं, या अच्छे सरकारी स्कूल में शिफ्ट कर दें या अच्छे प्राइवेट स्कूल में हम शिफ्ट कर दें, तो इससे भी मतलब कि एक इम्प्रूवमेंट देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पास उन्होंने जो प्राइवेटाइजेशन है तो उसका थोड़ा क्रिटिसाइज़ किया है। निजीकरण का एक नुकसान इन्होंने बताया कि जैसे यहाँ पास जो है तो निजी विद्यालय में क्या है कि नकल की थोड़ी सी छूट देखने को मिलती है, नकल कुछ ज़्यादा करवा देते हैं, क्योंकि क्या करते हैं कि जो निजी विद्यालय उनके कुछ मानक जो होते हैं तो वो कम करते हैं, कम होते हैं, जिससे कुछ ज़्यादातर जो है तो बड़े लेवल पे छात्रों को वहाँ पास पास कर दिया जाता है, है ना, जबकि सरकारी स्कूलों में इस तरह नहीं देखा जाता। तो इस तरह थोड़ा सा यहाँ पास निजीकरण से ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी सही तरीके से नहीं आ पाती। तो इसलिए जो है तो अपने देश में यह तर्क जो है तो अपने देश में बिल्कुल फॉलो नहीं होता कि इस तरह से एक नुकसान होगा ये, क्योंकि यहाँ जो है तो जो निजीकरण का हमारे यहाँ नुकसान इसलिए नहीं होगा क्योंकि जो है तो हमारे यहाँ ऑलरेडी जो एग्ज़ाम कंडक्ट करती है सी बी एस ई करवाती है या कि स्टेट बोर्ड के होते हैं, तो एक प्रकार से अच्छी मतलब संस्थाओं के द्वारा एग्ज़ाम लिए जाते हैं। तो इस तरह की इशू यहाँ पास नकल वाला इशू तो इसमें यहाँ पास नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पास एक प्रकार से जो है तो इसलिए जो है कि यदि हमें यहाँ पर अपने युवाओं की यदि अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा में खड़े होने की यदि क्षमता देनी है तो सरकारी शिक्षक हैं उनको भी कुछ ज़्यादा मतलब कि उनके जो पारंपरिक क्रियाकलाप पारंपरिक तरीका तौर तरीका चल रहा है तो उसमें भी कुछ मतलब कि संशोधन करने की बात यहाँ पर राइटर कर रहे हैं। उनके हिसाब से ये कहते हैं कि इन शिक्षकों को जो पेमेंट अच्छी खासी दी जा रही है तो उसमें कुछ कटौती कर की जा सकती है हर माह, और उसी जो पेमेंट से कटौती होगी तो वही जो है तो छात्रों को ट्रांसफ़र कर दी जाए, वही उसका कुछ हिस्सा, तो जिससे है कि शिक्षा में भी काफ़ी मतलब कि गुणात्मक सुधार इससे हो सकेगा। और वो शिक्षक और जो छात्र हैं तो उनको भी अपने मन के हिसाब से जो जिस स्कूल में अच्छे से अच्छे स्कूल में एडमिशन ले पाएंगे। तो एक प्रकार से ये मतलब कि शिक्षा का जो एक वास्तविक उद्देश्य है तो निचले स्तर तक भी तक भी अच्छे तरीके से सुलभ हो सकेगा ना, और वहाँ पास आवश्यकताएँ भी पूरी हो जाएंगी ना इन वर्गों की, और शिक्षा का प्रसार भी अच्छे तरीके से हो जाएगा। हमारी जो सरकारी स्कूल हैं तो निजी स्कूलों के साथ साथ मतलब कि एक प्रकार से प्रतिस्पर्धा से काफ़ी गुणात्मक सुधार देखने को यहाँ पास मिल जाएगा। तो यहाँ पास राइटर के यहाँ पास इस आर्टिकल पे तब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये आर्टिकल है जो ओडिया से रिलेटेड है, सुनीता नारायण जी का, जो कि ये मतलब कि बता रहे हैं कि जैसे हम सरकार ने स्वच्छ भारत अभियान या कि ओडीएफ फ्री इस तरह के कुछ काफ़ी मतलब अच्छे इनिशिएटिव लिए हैं। तो उसमें से जैसे कुछ डाटा इन्होंने दिया कि जैसे भारत है तो अपने अपने छः लाख गाँवों में करीब लगभग दस करोड़ और शहरों में लगभग सिक्सटी थ्री लाख शौचालय वगैरह बनवाए हैं, है ना। और ये मतलब कि जो सरकार का ये अच्छा खासा मतलब पहले तो शुरू में तो ये चीज़ थोड़ी नामुमकिन लग रही थी, लेकिन फिर धीरे धीरे जैसे पहल की गई तो उसकी दिशा में काफ़ी सकारात्मक परिणाम उसके देखने को मिले और मतलब कि लोगों में काफ़ी बिहेवियरल चेंजेस भी देखने को मिले। तो यदि इसमें से 2019 तक लगभग जो वर्तमान में देखा जाए तो लगभग 93 फीसदी से अधिक घरों में जो है तो टॉयलेट वगैरह की सुविधाएं मुहैया हो चुकी हैं। उसमें से भी लगभग जो है तो 96 परसेंट लोग इसका यूज भी करने लगे हैं। तो एक मतलब कि एक अच्छे परिणाम हैं भारत के। लेकिन यह देश में जैसे कि शौचालय का उपयोग है तो इसमें एक व्यवहारगत परिवर्तन तो मतलब कि बिहेवियरल चेंजेस तो देखा गया है लोगों में। लगभग 99 फीसदी जो है तो उनका मतलब कि मेंटेनेंस भी ठीक ठाक ही है, मतलब कि एक प्रकार से एक सैनिटेशन की दिशा पे एक अच्छा ही कदम इसको माना जा सकता है।
लेकिन ये यहाँ पास एक तर्क यहाँ पास दिया गया, जैसे कि शौचालय बनने से किसी तरह का प्रदूषण नहीं फैला तो ये तो ठीक ही है, लेकिन नाइन्टी फाइव फीसदी गाँवों में पानी मतलब कि इकट्ठा नहीं होता है, कोई अपशिष्ट जल वगैरह भी नहीं निकलता है। इस तरह इसके कुछ अच्छे मतलब परिणाम देख देख यहाँ पास राइटर को द्वारा बताए गए हैं। तो जैसे ये कुछ ज़्यादा ही ये जो आंकड़े यहाँ पास दिए गए हैं कि बिल्कुल ही अपशिष्ट जल नहीं निकलता है और नाम मात्र की गंदगी होती है, तो ये जो आंकड़े हैं तो कुछ ज़्यादा सरकार मतलब कि राइटर ने यहाँ पास कुछ इसको संदिग्ध तरीके से देखा है ना। उन्होंने यहाँ पर ये बताया है कि इस तरह से इतने कॉन्फिडेंस के साथ कि बिल्कुल भी वो इससे पॉल्यूशन नहीं होता है या पूरी तरह से एकदम अपशिष्ट जल का अच्छे तरीके से प्रबंधन हो गया है, इनके बारे में कैसे हम श्योर होकर के कह सकते हैं? क्योंकि जो पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय ने भी जो दो निजी सलाह फर्म जैसे कि आईपी ग्लोबल और कैंटर को जो देश में सर्वेक्षण के जिम्मा सौंपा था, ताकि जो भविष्य में जो है तो विश्व बैंक से धन हासिल करने के लिए इन आंकड़ों का इस्तेमाल किया जाता है। मतलब कि यहाँ पर ये क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं कि जो अच्छे खासे डाटा दिख, आंकड़े दिखाए जा रहे हैं तो ये मतलब कि विश्व बैंक वगैरह जो है तो उनसे मतलब कि फंडिंग को आकर्षित, फंडिंग के लिए इस तरह के आंकड़े ज़्यादा प्रदर्शित किए जा रहे हैं। वहीं यदि N N A R S S यानी कि राष्ट्रीय वार्षिक ग्रामीण स्वच्छता सर्वेक्षण का भी यदि दूसरा चरण 2018 से फरवरी 19 के बीच चला था, तो इस दौरान भी जो है तो ज़मीनी हालात को परखने के लिए यहाँ पास इन्होंने बताया कि जैसे कि इकसठ सौ पैंतीस गाँव और लगभग ninety two point four one परिवार को भी मतलब कि इसका सर्वेक्षण किया गया था। और एटीन नाइनटीन की भी आर्थिक समीक्षा में ये कहा गया कि जो सभी शौचालय हैं तो उनकी जियो टैगिंग की गई है ताकि उनकी पुष्टि की जा सके। लेकिन सबसे अहम बात तो यहाँ पास राइटर ने बताया कि जिसके शौचालय निर्माण कार्यक्रम के जो लाभ जो हैं तो स्वास्थ्य संकेतकों में नज़र आ रहे हैं, इसके तो पॉजिटिव परिणाम है। ये सर्वे जो सर्वे भी है तो डब्ल्यू एच ओ और यूनिसेफ का हवाला देते हुए कहता है कि जैसे अधिक शौचालय उपलब्धता से जो वाले जो ज़िले हैं उनमें लगभग पाँच साल से कम उम्र के जो बच्चों में डायरिया और मलेरिया के मामले में नाटकीय रूप से कम हुए हैं। ये इसके इम्प्रूवमेंट भी मतलब कि बताए गए हैं ना, कि डायरिया और मलेरिया के मामले तो कुछ कम हुए हैं इससे। और लेकिन इसमें जैसे कि एक और बात है कि साक्ष्य कुछ ऐसे कहते हैं कि देश एक नामुमकिन सा लक्ष्य जैसे हासिल करने में सफल रहा है। एक प्रकार से एक आलोचनात्मक दृष्टि ही यहाँ पर राइटर अपना रहा है कि जैसे कि असल में भारत की यह उपलब्धि शौचालयों के विस्तार एवं मलमूत्र के सुरक्षित निपटान संबंधी वैश्विक संवहनी विकास लक्ष्यों को पूरा करने में एक अहम स्थान रखेगी। हालांकि इस कामयाबी को जो टिकाऊ बनाने की ज़रूरत है, मतलब कि यहाँ पर राइटर ये कह रहे हैं कि ये ठीक है, उपलब्धि तो उपलब्धियाँ तो ठीक है, लेकिन ये थोड़ा सस्टेन तरीके से हो और एक टिकाऊ हो, लंबे लंबे समय तक के लिए हो, ना कि क्षणिक हो, है ना। इसके लिए स्थायी बनाने की बात कर रहे हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा जोखिम भरा हो, जोखिम भरा है ना। भले ही हम इस कामयाबी का जश्न मना रहे हैं, लेकिन जैसे कि ये जो टॉयलेट वगैरह की जो चुनौती हैं इनको पूरी तरह से तिलांजलि नहीं देनी चाहिए, है ना। इसकी वजह यह है कि जैसे भी कुछ किए जाने की ज़रूरत है, मतलब कि कुछ और ज़्यादा इनिशिएटिव लेने की बात यहाँ पर राइटर कह रहे हैं कह रहे हैं कि कुछ इनको, उन्होंने कुछ इनके अपने व्यू रखे हैं कि जैसे सभी कार्यों कार्यक्रम है उनमें एक समय के बाद एक वो तो एक नॉर्मल सी बात भी है कि कुछ जैसे कोई भी स्टार्टिंग का मूवमेंट होता है, कुछ भी सुधार होता है तो उसमें धीरे धीरे क्या होता है कि एक प्रकार से कुछ कमी देखने को उसका स्तर कम होता चला जाता है। तो इसको भी इसी दृष्टिकोण से जैसे कि इस टॉयलेट वगैरह तो इनमें मतलब कि इसका यूज़ भी लोग करना शुरू किए हैं, इसमें मतलब कि रुझान भी लोगों में सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिला है। लेकिन जैसे कुछ जैसे पत्रिका डाउन टू अर्थ है उसके संवाददाता ने शौचालय का हवाला जानने के लिए देश में मतलब एक प्रकार से डाटा अलग तरीके से यदि कुछ अच्छे और इसके सकारात्मक और नकारात्मक कुछ परिणाम भी निकल के आए इस जो अलग से सर्वे कराए गए। तो जैसे अतीत में शौचालयों की भारी कमी से जूझने वाले उत्तर प्रदेश में भी परिवर्तन यहाँ पास देखने को मिला ना। तो ख़ास तौर पे यहाँ पास जैसे महिलाएँ हैं तो उनको भी मतलब ठीक ठाक इससे काफ़ी मतलब लाभ ही मिला है, उनके लिए भी ठीक सामाजिक गरिमा भी मतलब उनका ठीक ही रहा है ना। लेकिन जो 2017 में ओडीएफ घोषित हुआ था उसमें से हरियाणा राज्य था। हरियाणा में लोग लगभग एक प्रकार से फिर से खुले में शौच की मतलब कि जो 2017 में हरियाणा को जो है तो ओडीएफ फ्री घोषित कर दिया गया था, ठीक है। तो लेकिन अब वर्तमान में इसके उदाहरण यहाँ पर सेट दिया कि जैसे कि इस तरह तो स्टार्टिंग में तो ठीक है उसका इम्प्रूवमेंट देखने को मिलता है, लेकिन क्या होता है कि धीरे धीरे कोई भी योजना या नीति होती है लेकिन कुछ समय बाद भी उसमें एक प्रकार से लचरता देखी जाती है। तो वही बात यहाँ पास राइटर रख रहे हैं कि जो हरियाणा था 2017 में ओडीएफ फ्री घोषित हुआ था, लेकिन अब उसमें यहाँ पास कुछ ऐसे भी आंकड़े देखे जा रहे हैं कि वहाँ पास फिर से जो है तो लोग में इस तरह की खुले में शौच जाने की प्रवृत्ति इस तरह की जो है तो उसमें फिर से देखने को मिल रही हैं। तो जैसे कि वहाँ पास कुछ बदलाव हुए थे लेकिन फिर से पुरानी ही स्थिति में लोग लौट रहे हैं। तो यहाँ पास जो है तो मतलब कि ये पुरानी ही आदत को लोग अडॉप्ट कर रहे हैं, तो मतलब कि प्रकार से अच्छे तरीके से परिवर्तन यहाँ पास तो नहीं नज़र आ रहा है, मतलब लोग फिर से उसी चीज़ को अडॉप्ट कर रहे हैं ना। तो यहाँ पास जो है तो इसका एक मतलब एन आर एस एस दो हज़ार अठारह उन्नीस का सर्वेक्षण में भी जो सुरक्षित निपटान की जो अपर्याप्त दोषपूर्ण परिभाषा का भी उपयोग किया गया है। जैसे शौचालय की जो सेप्टिक टैंक वगैरह है, एक या दो गड्ढों वाला जो इसमें यूज़ करते हैं कि एक में यूज़ फिर उसको बंद कर दिया जाता है और फिर दूसरे के वो मतलब कि यूज़ करना चालू किया जाता है, फिर जब ये सूख जाता है उसमें इसका यूज़ कर देते हैं, कंपोस्ट के तौर पे इसका प्रयोग कर दिया जाता है। तो इस तरह के जो प्रयोग है तो ये सब जगह पूरी तरह से ये इसकी भी समीक्षा होनी चाहिए कि क्या ये सब जगह इस तरह से चीज़ें हैं कि नहीं। लेकिन वास्तविकता में यदि देखा गया जैसे इनका पूरी तरह से निपटान का जो है तो तंत्र सही तरीके से नहीं डेवलप है। अनुमान यह भी है कि जैसे ग्रामीण इलाके हैं तो उसमें बने लगभग दस करोड़ शौचालय हैं, तो उनका एक बड़ा हिस्सा क्या है कि एकल या दोहरे गड्ढों वाले उस पर उनमें एक या दो ही गड्ढे वाले हैं। तो लोग जो है तो एक गड्ढे में तो इसका कर मतलब कि विसर्जन करते हैं, लेकिन दूसरा तो खाली रहता है। मतलब कि इस प्रकार से इसमें जो है तो सही तरीके से उन चीज़ों को लोग नहीं फॉलो कर पा रहे हैं। तो इसमें से कहाँ मतलब कि जो सरकार की मतलब कि जो उद्देश्य थे या कि पुराने डाटे उसको उस पर दिखा दिए गए, लेकिन वर्तमान स्थिति मतलब कि संदर्भ बदल रहे हैं तो उसमें फिर से मतलब कि उस पर नए तरीके से फिर से एक प्रकार से मूवमेंट की ज़रूरत है, है ना। तो यहाँ पास और उसको सही तरीके से ये भी देखने की ज़रूरत है कि जो उसका बेहतर तरीके से सीवेज वगैरह, सीवेज ट्रीट मतलब कि सही तरीके से उसका कहीं पास उससे तालाब वगैरह, नदी नाले, है ना, ये भी एक तरीके से सुरक्षित हों, ना, क्योंकि यदि यही पानी मतलब हो तो उनसे जा कर के मिल जाएगा तो मतलब एक प्रकार से गंदगी गंदगी फिर से ही हो जाएगी, तो उसका कोई मतलब कि फिर इस इनिशिएटिव का कोई फ़ायदा नहीं दिखेगा, है ना। तो जैसे ये यहाँ पास जो है तो इनका जो सही तरीके से जो निपटान हो तो ये लोगों की मतलब कि एक प्रकार से इससे हेल्थ इशू भी ज़्यादा नहीं होंगे, है ना। लेकिन ये जो है तो ये मिट्टी पानी इनसे भी दूषित होता है, तो इससे भी एक प्रकार से यदि इस तरह की मतलब हम इन चीज़ों पे सुरक्षा मतलब स्वच्छता बरतेंगे तो निश्चित तौर पे मतलब हमारे स्वास्थ्य में भी एक सकारात्मक असर ही होगा। और दो जो है तो उनकी मतलब कि तीसरा भी इन्होंने बताया कि जैसे शौचालय वगैरह इनकी जो सर्वे वगैरह होता है उसमें भी एक प्रकार से विश्वसनीयता के सवाल भी है कि ये सही आंकड़े हैं कि नहीं, कि इस खाली मतलब कि डाटा के लिए दिखावे के लिए हैं। तो इसके लिए भी बहुत ज़रूरी है कि इस प्रकार की जो है तो उनका डाटा भी बेहतर तरीके से अध्ययन इनका भी किया जाए। और वहीं जो है कि इन शौचालय की स्थिति के बारे में भी पूरे अध्ययन वगैरह हो, है ना। और उनके मतलब कि जो धन वगैरह उस पर दिया जा रहा है तो उसकी मंत्रालय की तरफ से ये चीज़ की जाए कि जो चीज़ें हो रही हैं तो उसमें भी बेहतर तरीके से उपयोग हो, ठीक। और वही जो है तो इन सर्वेक्षणों के जो परिणाम या शोध पद्धति को लेकर जो संदेह करने की कोई वजह नहीं, ठीक है। लेकिन यह भी सही है कि भारत में कभी भी कोई चीज़ इतनी सही या गलत नहीं हो सकती है। वो तो ठीक ही है कि इसमें पूरी तरह से शत प्रतिशत तो कोई चीज़ें नहीं होती, उसके कुछ सकारात्मक और नकारात्मक परिणाम तो होंगे ही, ठीक है। लेकिन यहाँ पर से एक प्रकार से पॉजिटिव तौर पे यहाँ पास राइटर ले रहे हैं, लेकिन हम सभी मतलब कि पूरी तरह से इस पर खुश होने की ज़रूरत नहीं, बल्कि उस चीज़ को लंबे समय तक बनाए रखने की ज़रूरत है, ताकि मतलब कि आने आगे आने वाले समय भी ये चीज़ें बनी रहें, ना कि सिर्फ नाम मात्र के लिए हों कि क्षणिक हों। तो अब इस आर्टिकल में इतना ही, चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल पे। तो यह लड़ाई अभी समाप्त नहीं, ये जो है तो कर्नाटक के कर्नाटक का ये जो मामला एक हुआ है तो उसमें जैसे कि अभी एक हाल ही में एक मुद्दा आया था कि जो भाजपा सांसद हैं नारायण स्वामी, तो उनका जो नाम है तो काफ़ी चर्चित हुए थे। रीज़न मतलब कि क्यों ऐसा हुआ, तो उसके पीछे जो है तो जो लोकसभा क्षेत्र जो है तो पेमनाहल्ली का था, तो वहाँ पर जो है तो उनके प्रवेश पर लोगों ने काफ़ी आपत्ति जताई, वहाँ पर थोड़ा इनके जाने के लिए प्र, प्र, प्रतिबंधित कर दिया गया। अब एक्चुअल में क्या है कि जो नारायण स्वामी थे तो जो हैं तो यहाँ पास गए थे इस गांव के जो विकास वगैरह है तो उसका जायज़ा लेने गए थे, ठीक है। लेकिन वहाँ के गांव वाले ने इनका विरोध किया और उनको पिछड़ी जाति का, जबकि ये जो गांव था तो पिछड़ी जाति बहुल है, ठीक है। तो वहाँ पर जो है तो ये बताया गया कि वो दलित हैं और उनका गांव प्रवेश जो है तो परंपरा के खिलाफ बताया गया और उनको मतलब गांव में जाने से रोका गया है।
लेकिन जो ये छुआछूत का मामला है तो ये जो वर्तमान में जैसे कि S C S T act nineteen eighty nine के दायरे पे आता है, अभी ये तो स्पष्ट नहीं है, लेकिन कोई इसमें यहाँ पर राइटर ये बताया कि जैसे कि मामला जो है तो ये एक सांसद के साथ जो है तो इस तरह का मामला हो रहा है, इससे अस्पृश्यता वगैरह है, इस तरह की खबरें भी देखने को मिल रही हैं। और वहीं जो है तो एक और भी मामला हुआ था जो यूपी के हरदोई ज़िले में था कि इसी प्रकार से जो अस्पृश्यता का एक अधिक क्रूर और हिंसक रूप से मामला देखने को मिला था, जो कि एक दलित था मोनू, तो उसमें भी ये तो अन्य जाति के जो परिवार वगैरह तो उनको ज़िंदा जला देने की घटना भी देखने को मिली थी। तो ये बहुत ही ज़्यादा मतलब कि वर्तमान समय भी इस इस दौर में भी यदि इस तरह की घटनाएँ देखने को मिलती है तो बहुत ही चिंता का विषय है कि आज मतलब कि हम एक प्रकार से मतलब यह कह सकते हैं कि भौतिक रूप से तो हम बहुत आगे आ चुके हैं, लेकिन जो मानसिक रूप से हम तो वहीं के वहीं रह गए। मतलब मानसिक विकास सही तरीके से नहीं हुआ है, उसी संकीर्णता पे लोग आज भी जकड़े हुए हैं। तो यहाँ पर से ये जो केस यूपी वाला हुआ था तो उसमें ऐसे जो मोनू जो दलित था तो उसको इसलिए ज़िंदा जला दिया गया क्योंकि जो है तो एक मतलब कि प्रेम का मामला था, तो उसी से लगभग लोगों ने गुस्सा होकर के एक प्रकार से उसको आग के हवाले कर दिया था, मतलब कि आग उसके ऊपर लगा दी गई थी। तो ये मतलब इस तरह की हिंसा यदि देखी जाती तो बहुत ही ज़्यादा एक प्रकार से चिंता का विषय है वर्तमान समाज समाज में ना। तो इस तरह की खबरें आज दिन आती भी रहती हैं। तो ये मतलब कि आज यहाँ पास जो है तो ये अस्पृश्यता जो है उस पर भले ही रिस्ट्रिक्शन लगाए हमने, भले चाहे उसके लिए S C S T act nineteen eighty nine लाया गया हो या हमारे संविधान में आर्टिकल सेवनटीन लाया गया हो या कि हमारे डी पी एस पी में भी कई ज़्यादा मतलब कि इनिशिएटिव उसमें चीज़ें इनसे रिलेटेड ली गई हो, लेकिन फिर भी उसमें से एक मतलब उसके सक, इस तरह की घटनाएँ आए दिन देखने को ही मिलती हैं। तो इसके इसके लिए पूरी तरह से मतलब कि कानून पूरी तरह से इस चीज़ को नहीं निष्प्रभावी कर पाए हैं। तो ये चीज़ें आज भी कई स्तरों पे बनी हुई हैं। समस्या यह है कि जो सरकारें भी जो हैं तो खुद भले ही अपने समाज की पूरी तरह से स्वच्छ छवि दिखाना चाहें, लेकिन इस तरह की जो अनदेखी भी बहुत ज़्यादा मतलब कि कह सकते हैं कि चाहे जो भारत जैसे दक्षिण एशिया है उनके बहुत ही कम मुल्कों में इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती हैं। जहाँ भी भारतीय गए हैं वहाँ उन्होंने जाति के उससे जड़ित मुद्दों मूल्यों मान्यताओं को प्रदर्शित किया, मतलब कि इस तरह की घटनाएँ जहाँ भी हैं तो मतलब कि प्रदर्शित देखने को मिलती ही रहती हैं। दिलचस्प यह है कि इन खबरों का जो फोकस है वहाँ रह रहे भारतीय उनमें भी आज भी पाई जाती है जातिगत भावना से था। मतलब कि इस तरह की जातिगत भावनाएँ जो है तो मतलब कि विद्यमान है। एक ब्रिटेन के भी खबर जैसे कि किस तरह से वहाँ रोज़गार और सेवाओं को प्रदान करने में मामले में भी दक्षिण एशिया से जो लोग आते हैं तो उनमें भी किस प्रकार से जातिगत मतलब कि भेदभाव किया जाता है ना। तो वही जो ब्रिटिश सरकार के जो समता विभाग है तो उसकी तरफ से भी कुछ सर्वेक्षण में इसी तरह के मतलब परिणाम देखने को मिले हैं। तो ये बहुत ही मतलब गंभीर मतलब चिंता का विषय है।
और जो तो पाँच लाख लोग, पाँच लाख एशियाई लोगों में भी यही स्थिति देखने को मिलती है, जिससे मतलब कि एक प्रकार से एक सख्त और महत्वपूर्ण कदम उठाने की यहाँ पर ज़रूरत बताई गई है राइटर के द्वारा। और जो अमेरिका के सिलिकॉन वैली है उसमें भी कई भारतवंशी रह रहे हैं, तो वो भी अपनी बुद्धि बुद्धि या मेधा से मतलब काफ़ी ज़्यादा उन्होंने नाम कमाया है। लेकिन जब कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में जो पाठ्यक्रम वगैरह उनकी पुनर्रचना हो रही थी, तब जो तो हिंदू धर्म के बारे में भी बहुत ही ज़्यादा मतलब बढ़ा चढ़ा करके प्रदर्शित किया गया, ऐसी किताबें पेश की गई थी कि यदि उनको कोई मतलब कि हकीकत से तो काफ़ी कल्पनाओं से भरी हुई थी, हकीकत से कोई ज़्यादा उनका वास्ता नहीं था। तो यदि इस तरह की कोई किताबें पढ़ ले और फिर यदि भारत है तो उसमें तो इस तरह के अस्पृश्यता वगैरह के मामले या जाति विभेद इस तरह की वो चीज़ें तो उसमें थी ही नहीं ना, स्त्रियों के साथ मतलब कोई दोहरा व्यवहार इस तरह की भी घटना उस पर नहीं प्रदर्शित, मतलब बहुत काफ़ी आदर्श रूप से व्यक्त किया गया था छवि को। तो जो इस इसके पीछे ये कारण हो सकता है कि जो रूढ़िवादी लोग थे तो उनकी मानसिकता ऐसी रही हो कि इससे कहीं मतलब छवि ना ख़राब हो, तो मतलब कि अपना काफ़ी बढ़ा चढ़ा कर के वर्णन किया गया, भारत की बदनामी के डर से इस तरह चीज़ें की गई। लेकिन वहाँ जो है सक्रिय जो सेकुलर हिंदुस्तानी थे उनको भी अम्बेडकरवादी समूह अन्य मानवाधिकार समूह के साथ मिलकर के संघर्ष करना पड़ा। इस तरह ये मतलब कि राइटर यहाँ पास कुछ मतलब कि बता रहे हैं कि जैसे इस तरह की चीज़ें कहीं भी हो, इस तरह की घटना मतलब कि देखने को मिल ही जा रही हैं। तो ये रूढ़िवादिता की चीज़ें चलते चीज़ें इस तरह की देखने को मिल रही हैं। लेकिन यह सवाल भी कहीं किसी ने नहीं उठाया कि जैसे कि यहाँ पास जैसे परंपरा के नाम पे महिमा मंडित करने में संकोच नहीं करते हैं, उच्च नीच अनुक्रम पर टिकी इस प्रणाली को मिली जो दैवीय स्वीकृति की बात करते हैं, आज भी आबादी के बड़े हिस्से के साथ लगभग एक सौ चौंसठ अलग अलग ढंग से छुआछूत बरतते हैं। तो यानी कि जो काफ़ी लंबी चौड़ी बातें करते हैं, लेकिन वो भी इस तरह की मतलब कुछ अस्पृश्यता संबंधित चीज़ों को मानते हैं ना। और यदि बात करें कि अगर बातें किताब में दर्ज हो तो हमें अपमान भी मतलब कि यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि यदि चीज़ें जो व्यावहारिक में तो हैं लेकिन उसको सैद्धांतिक तरीके से नहीं प्रदर्शित किया गया है तो उसको फिर सैद्धांतिक तरीके से भी इसको व्यक्त करना चाहिए, है ना। फिर उस पर अपमान हम क्यों मान रहे हैं कि व्यवहार में तो हम कर रहे हैं तो अपमान नहीं है, लेकिन उसको सिद्धांतता यदि हम दिखा रहे हैं तो फिर अपमान हो रहा है। तो, तो यहीं पर जो अस्पृश्यता की जो भी समस्याएँ आज भी वर्तमान समय में चल रही हैं, लेकिन ये जो इसका जैसे जो ग्राम चकवारा का यहाँ पर उल्लेख किया गया है कि जाति भेद का ख़त्म करने के लिए एक, एक प्रकार से एक उदाहरण हो सकता है कि जी किताब में वो बताते हैं कि किस तरह जो राजस्थान के चकवारा गांव के जो दलित हैं उनको अच्छे घी में बने पकवान खाते देख करके गांव के जो उच्च वर्ण के जो समाज के लोग थे काफ़ी ज़्यादा उनसे क्रुद्ध थे और उन्होंने संगठित रूप से भोजन करे, दलितों पर हमला करके उनके पकवानों पर मिट्टी डाली थी। मतलब कि कितना ज़्यादा कह सकते हैं कि ये बहुत ही मतलब निकृष्ट मानसिकता इसको कहा जा सकता है कि मतलब कि उस उनमें मानसिक रूप से ही एक प्रकार की विभेदताएँ व्याप्त थी कि अच्छे निम्न वर्ण को देख करके और अच्छे भोजन पकवान को देख कर भी मतलब उनके खाने पे ही मिट्टी वगैरह डाल दी गई। तो सवाल ये उठते हैं कि जो वर्तमान इक्कीसवीं सदी में जबकि भारत विश्व शक्ति बनने से इरादे रख रहा है, तो वहाँ पे उसका जो प्रवेश है तो इन्हीं दोनों दुनिया के साथ होने वाला है। तो या इन दोनों सत्ताओं से मुक्त होकर वह आगे बढ़ने का इरादा रख सकते हैं, यानी कि ये चीज़ें दोनों एक साथ नहीं रह सकती हैं। आज हम विश्व शक्ति बनने की बात कर रहे हैं, लेकिन ये जो है तो जातिगत मान जाति विभेदता या छुआछूत जैसी चीज़ें तो आज भी मानसिक प्रवृत्ति सी बन गई है। तो जब तक ये चीज़ें मतलब कि नहीं, इन चीज़ों पे बेहतर तरीके से सुधार नहीं होगा तब तक तो मतलब कि एक प्रकार से कल्पना मात्र ही रह जाएगा ना। तो इन चीज़ों पे काफ़ी मतलब कि ठोस तरीके से देखने की और सोचने की भी ज़रूरत महसूस की है यहाँ पर राइटर के द्वारा। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। ये जो है तो आर्टिकल जो डिजास्टर मैनेजमेंट से भी इसको हम रिलेट करके देख सकते हैं, क्योंकि काफ़ी मतलब कि आर्टिकल यहाँ पास मध्य प्रदेश के उससे जो है तो सूखे के जो उससे रिलेटेड आर्टिकल ये है कि जो एमपी में जो है तो सूखा वगैरह हुआ था, उसकी आशंका व्यक्त की गई थी। तो जो है तो ये यहाँ पर जैसे कि जो ये जल निधियाँ हैं, तो जैसे कि यहाँ पास जो कुछ प्रकृति का दोहन बहुत ही मतलब अवैध तरीके से अंधाधुंध ढंग से हो रहा है, जैसे वहाँ पर रेत उत्खनन वगैरह हो गए, है ना, या नदी क्षेत्र में कुछ अतिक्रमण भी हो गए, तालाब वगैरह गायब वहाँ पास हो गए। तो इससे चलते जो है तो प्रकृति का जो स्वरूप हो गया वो अवरुद्ध हो गया, बिगड़ गया है। लगभग वहाँ पास एमपी के लगभग चालीस फीसदी हिस्से हैं, तो वो जो है तो हिस्से में शहर में नदियाँ घुस गई हैं, है ना, कि मतलब कि शहर के चक्कर में नदियों का ही अस्तित्व ख़त्म हो गया है वहाँ पर। शहरीकरण इस तीव्रता के साथ बढ़ा और इससे बाद बदतर हालात तो जो है तो रेगिस्तानी राजस्थान का भी बात बात की गई कि वहाँ पर जो कोटा शहर है तो एक प्रकार से पहले एक प्रकार समतल था, तो वहाँ पर आज नावें चल रही हैं, एकदम पूरी तरह से पानी ही पानी फैल गया है। पंजाब, हिमाचल प्रदेश से लेकर जो केरल, यूपी तक की जो है तो पूरी तरह से एक प्रकृति का विध्वंसी इसको कहा जा सकता है कि पूरी तरह से व्यक्ति अपने अपनी जो है तो संसाधनों की पूर्ति में प्रकृति का अनुचित तरीके से दोहन कर रहा है। तो निश्चित तौर पर ये भयावह एक आपदा के रूप में ही इसके परिणाम देखने को मिलेंगे और वो दिख भी रहे हैं, जैसे कि बाढ़ वगैरह, है ना। और इसमें से ज़्यादातर जो है तो ये समस्याएँ जो हुई तो इसमें से बाढ़ वगैरह हो गई, बा, बाँध जिन भविष्य के लिए जो है तो जल संरक्षण बिजली उत्पादन के जो अरबों रुपए खर्च करके जो बनाए गए थे, जैसे कि कोई भी बाँध होती है तो बाँध के यहाँ पास जिक्र किया गया कि कुछ जैसे भी केरल में भी बाढ़ आई थी तो उसके पीछे भी ये बाँध वगैरह ही जिम्मेदार थे। तो कहीं पास जो है तो बाँध की एक उनकी भी लिमिट होती है, है ना, काफ़ी लंबे समय तक तो नहीं हो सकता, तो उसमें भी कुछ मतलब कि समस्या हो सकती हैं। वहीं जो है तो कहीं नदी वगैरह में गाद भी जम जाती है, है ना। तो कहीं कुछ जैसे जलवायु परिवर्तन वगैरह हो गई, तो ये जो है तो इन्हीं मतलब खतरों से जो है तो अचानक या तो तेज़ बरसात होती है है ना, या कि मतलब कि एक प्रकार से आपदाएँ होती रहती हैं। जहाँ पर से जैसे यदि यहाँ पर कुछ वर्तमान वर्तमान संदर्भ में कुछ यहाँ पर आंकड़े जैसे दिए गए हैं कि जो अभी तक जो बाढ़ की चपेट में लगभग ए वन पॉइंट फोर लो मतलब कि चौदह सौ बाईस लोग जो हैं तो जान गंवा चुके हैं लगभग यहाँ पास एक मतलब बताया गया है। इनमें सबसे ज़्यादा जो है तो महाराष्ट्र के लगभग तीन सौ सत्रह लोग, एमपी में भी इसी तरह दो सौ के आसपास हैं। तो ये जो मौतें मतलब कि हुई हैं तो जो है तो पानी के मतलब कि पानी पूरी तरह से बस्तियों में घुस गया था, मतलब पानी फैल गया था पूरे उस पर गाँवों में, तो इससे जो है तो इस तरह की मतलब मौतें देखने को मिल रही हैं। तो ये जो जो संपत्ति, साथ ही साथ यहाँ पर जो कुछ सार्वजनिक संपत्ति का भी नुकसान, जैसे कि सड़क वगैरह हो गई, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही ज़्यादा नुकसान देखने को मिला है। कुछ माल मवेशी वगैरह भी, फसल वगैरह भी नष्ट हुई है, मकान भी बहुत ज़्यादा तबाही तबाह हुए, तो इससे करोड़ों की संपत्ति का भी नुकसान हुआ, है ना। साथ ही जो जल संसाधन है, नदी विक, नदी विकास, गंगा संरक्षण मंत्रालय, तो उसके भी ताज़े आंकड़े यदि उस पर गौर किया जाए तो जो भारत में पिछले पैंसठ वर्षों के दौरान जो है दौरान जो है तो बाढ़ के कारण लगभग वन पॉइंट ज़ीरो सेवन लाख लोग की मौत हो मौत हो चुकी है, है ना, और आठ करोड़ से अधिक जो है तो मकान नष्ट हुए हैं। तो यदि ये आंकड़े भी देखा जाए तो मतलब कि प्रकार से जो प्राकृतिक आपदाएँ हैं तो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक भी होती हैं, है ना। तो यह जो है तो जो सरकारी आंकड़े के हिसाब से देखा जाए तो उन्नीस सौ इक्यावन में जो भारत की जो बाढ़ग्रस्त भूमि की जो माप थी तो लगभग एक करोड़ हेक्टेयर थी, ठीक है। और 1960 में बताया कि जो बढ़ करके लगभग 2.5 हेक्टेयर हो गई ना। और 1978 में जो है तो बाढ़ से तबाह ज़मीन लगभग 3.4 करोड़ हेक्टेयर थी, जो कि आज लगभग कुल 3.29 लाख हेक्टेयर से में से 4 करोड़ हेक्टेयर इलाका जो है तो नियमित रूप से बाढ़ की चपेट में आ गया है। इस तरह से मतलब कि किस प्रकार से परिवर्तन देखने को मिला कि चीज़ें धीरे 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 वो बाढ़ की चपेट में आती चली गई और जो है तो उपजाऊ या खेती योग्य ज़मीन भी, समतल ज़मीन भी पूरी तरह से उस पर बंजर में या कि पूरी तरह से बाढ़ग्रस्त क्षेत्र में आ गई। जो उन्नीस सौ पंचानवे से 2005 के जो दशक में जो बाढ़ वगैरह इससे नुकसान जो है तो यहाँ पर से डाटा एक दिया गया कि लगभग one point eight zero five crore रुपए मतलब खर्च नुकसान सरकार का हुआ है, है ना। और वही जो है 2005 से 15 में लगभग 4.7 करोड़ हो गया, मतलब कि बढ़ गया है, नुकसान बढ़ता ही चला जा रहा है। तो ये मतलब कि एक प्रकार से ज़्यादा इसमें प्राकृतिक आपदाओं की जो है तो एक प्रकार से ये भी इनकी आवृत्ति भी बढ़ती जा रही है। वर्तमान समय संबंध वर्तमान समय भी ये देखा जाए तो इस तरह की घटनाएँ देखी जा रही हैं, है ना। आए दिन कहीं सूखा बढ़ रहा है, सूखा का प्रकोप है तो कहीं पास वो ज़्यादा पानी ज़्यादा बरस बरस रहा है तो उससे ज़्यादा बाढ़ वगैरह आ रही है। तो ये जो हैं तो ये जो त्रासदियाँ हो रही हैं तो इनको मानवजन्य साधनों की त्रासदी बताया जा रहा है। कुछ लोग तो यहाँ पर जैसे कि एक दूसरे से जोड़ने में इसका निराकरण खोज रहे हैं, जैसे कि कुछ ये भी नदी जोड़ो परियोजना भी लाई वो गई है, तो इससे लोग सोच रहे हैं कि जैसे कि यहाँ पर भारत की स्थिति कुछ ऐसी है कि यहाँ पास एक साइड में यदि सूखा होता है तो दूसरी साइड बाढ़ आती है, तो यहाँ पास इसीलिए इसी को ध्यान में रखते हुए नदी जोड़ो प्रोग्राम किया गया है कि यदि जैसे कि इधर साइड ज़्यादा पानी हो गया है तो उस पानी को हम नदी जब इंटरलिंक हो जाएंगे तो हम शिफ्ट करके उस पानी को हम इधर साइड डाइवर्ट कर दिया जाएगा, तो सूखे की समस्या भी पूरी हो जाएगी और यहाँ पास बाढ़ भी नहीं आएगा। तो इस तरह की नदी जोड़ो जो प्रोग्राम भी इसी दिशा पे किया जा रहा है, तो इस पे मतलब कि एक प्रकार से इसको सोल्यूशन के तौर पे देखा जा रहा है। लेकिन जो पानी वगैरह है तो इसको स्थायी तौर स्तर पर रोकना जो है तो या नदियों को उथला होने से बचाना, ये बड़े बांध वगैरह जो हैं तो जो बड़े बांध पर पाबंदी वगैरह या नदी के करीब पहाड़ पर खुदाई पर रोक वगैरह या नदी या प्राकृतिक मार्ग से छेड़छाड़ को रोकना, इस तरह की इनिशिएटिव पे हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। ना सिर्फ नदी को जोड़ने से ही इसका एक मात्र सोल्यूशन नहीं कहा जा सकता है, बल्कि बांध वगैरह बड़े बांध पर भी उसमें पाबंदी लगाई जाए, है ना। और पहाड़ों पर जो खुदाई अवैध तरीके से कुछ भी हो रही तो उस सेंसिटिव क्षेत्रों पे हो रही तो वहाँ पास भी प्रतिबंध लगाया जाए। नदी के जो प्राकृतिक मार्ग अवरुद्ध हो रहे तो उनसे भी छेड़छाड़ को ना की जाए ना। तो इन चीज़ों पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, तब जो है इस प्रकार के जो भीषण से विभीषिका देखने को मिलती है तो इनसे हम, इन चुनौतियों से हम निपट पाएंगे। और वर्तमान समय में पानी जो है तो बहुत ही बड़ा मतलब कि सबसे बड़ा संकट के तौर पे यहाँ पर देखा जा रहा है कि जल समस्या जो है, है ना। तो ये जो है तो पीने का पानी जो है तो वर्तमान में यदि ये देखा जाए तो विभिन्न देशों में भी, भारत में भी बहुत ही ज़्यादा पानी की समस्याएं देखने को मिल, इसकी कई घटना देखने को मिलती रही हैं। और पानी के तो यूज भी मतलब कि बहुत ही ज़्यादा, जैसे कि पीने के लिए, खेती वगैरह के लिए, है ना, बिजली में, यानी कि इसके कई मतलब कई बहुआयामी इसके उपयोग तो हैं, लेकिन उस प्रकार से हमें इस संरक्षण की दिशा में हम इस पर यथोचित कदम नहीं उठा रहे हैं। जबकि हमें ज़रूरत है कि बेहतर तरीके से जो बरसात का पानी भी हो या किसी भी पानी है तो इसको बेहतर तरीके से इसका कंजर्वेशन हो, है ना। तब एक बहुत ही ज़्यादा यही ज़रूरी है कि ये जो पानी वगैरह है तो इसको बेहतर तरीके से इसका संरक्षण हो, तभी हम पानी को बेहतर तरीके से वो कर पाएंगे, सुरक्षित रख पाएंगे, है ना। वही जो तो ये स, ये जो अमूल्य संसाधन है तो इसको निश्चित तौर पे हमें सहेजने की ज़रूरत है वर्तमान समय में। आज हम चांद पे पानी ढूंढने जा रहे हैं, लेकिन यदि यहाँ पास पानी उपलब्ध है उसको बेहतर तरीके से नहीं उसका यूटिलाइजेशन कर रहे हैं, उसको नहीं सहेज रहे हैं, तो निश्चित तौर पे आगे आने वाला भविष्य काफ़ी मतलब कि बहुत ज़्यादा संकट की ही मतलब कि आशंका को व्यक्त करता है, है ना। और जो है तो विश्व बांध आयोग का भी यहाँ पास एक हवाला दिया गया है कि उसके अध्ययन के मुताबिक जो है समता टिकाऊपन, कार्यक्षमता, भागीदारीपूर्ण निर्णय प्रक्रिया और जवाबदेही जैसे पांच मूल्य जो हैं तो ये ये जो हैं तो बांध खरे नहीं उतर रहे हैं। मतलब कि एक बांध आयोग भी है, विश्व बांध आयोग, तो उसके अनुसार जो है ये जो है तो समता, टिकाऊपन, कार्यक्षमता, भागीदारीपूर्ण निर्णय प्रक्रिया और जवाबदेही जैसे जो पांच मूल्य बताए गए हैं इसके अकॉर्डिंग, तो इसमें से ये जो बांध वगैरह जो बन रहे हैं तो पूरी तरह से उसके प्रतिमानों पे खरे नहीं उतर रहे हैं। तो यदि पानी भी बचाना है और इस तरह की समस्याएं भी ना हों तो इन चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि नदियों को बेहतर तरीके से मतलब बहने दें, उनसे छेड़छाड़ बिल्कुल भी ना हो, प्रकृति के साथ बिल्कुल भी छेड़खानी ना हो और उसको बेहतर तरीके से यथास्थिति पे रहने दिया जाए, बल्कि उसको हम संरक्षक बने ना कि भक्षक। तभी हम इन चीज़ों को अपनी जो प्राकृतिक संसाधन है तो उनको बेहतर तरीके से सहेज पाएंगे। ये हमें निश्चित तौर पे इस चीज़ को सुनिश्चित करने की ज़रूरत है ना। तो बस आज इस आर्टिकल में इतना ही। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको जो अपडेटेड डेली जो है तो वीडियो आपको मिलते रहें। बस आज के आर्टिकल में इतना ही, धन्यवाद।